नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 4.3 इसका प्रश्न नंबर 6 आज हम करने जा रहे हैं। देखिए बच्चों, प्रश्न है, एक आयताकार खेत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक लंबा है। यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक हो तो खेत की भुजाएँ ज्ञात कीजिए। देखो बच्चों, ये एक आयत है, आयताकार खेत है, तो ये एक आयत हो गया। आयत में हमें पता है चारों कोण 90 डिग्री के होते हैं और ये भुजा इसके बराबर और ये भुजा इसके बराबर होती है। ठीक है बच्चों, तो देखो खेत का विकर्ण उसकी छोटी भुजा से, तो सबसे पहले हमें छोटी भुजा लेनी होगी। तो हम मानते हैं, मान लो छोटी भुजा को हम मान लेते हैं x metre. ठीक है बच्चों, तो सबसे छोटी भुजा है ये, इसको हमने मान लिया x metre. अब जो विकर्ण है यह छोटी भुजा से 60 मीटर अधिक लंबा है, तो विकर्ण किसके बराबर होगा? छोटी भुजा है x, उससे 60 ज्यादा, तो यानी x plus साठ मीटर। इसी प्रकार से आगे दिया है, यदि बड़ी भुजा छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक हो, बड़ी भुजा है ये वाली, विकर्ण था ये वाला, इसको हमने लिख दिया x plus साठ, ये वाला x plus साठ, ये होता है विकर्ण, विकर्ण डायगोनल। अब ये रहेगी बड़ी भुजा, यह बड़ी भुजा छोटी मीटर, छोटी भुजा से 30 मीटर अधिक बड़ा है, तो छोटी है x, तो 30 ज्यादा कितना हो जाएगा, x plus तीस। ठीक है बच्चों, तो यहां लिखा बड़ी भुजा बराबर x plus तीस मीटर। अब बच्चों हमें ध्यान से देखना है, अभी आप सिर्फ ये जो ट्रायंगल मैंने शेड किया है सिर्फ इसको देखिए आप, सिर्फ ये वाला ट्रायंगल जो जिस त्रिभुज को हमने शेड किया, यह कैसा त्रिभुज है? यह एक समकोण त्रिभुज है, यानी सम त्रिभुज है, इसमें एक कोण समकोण है। ठीक है, तो इसमें हम लगा सकते हैं पाइथागोरस प्रमेय। ठीक है बच्चों, तो हम यहां लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय के अनुसार। आपको याद है बच्चों पाइथागोरस प्रमेय क्या थी? पाइथागोरस प्रमेय थी यदि एक समकोण त्रिभुज हो जिसमें ये है बेस, ये है परपेंडिकुलर, ये है हाइपोटेन्यूज, तो पाइथागोरस प्रमेय थी हाइपो स्क्वायर बराबर base square plus perpendicular square. इसको कहते हैं पाइथागोरस प्रमेय। ये हम यहाँ लगा रहे हैं, तो मैं यहाँ लिखता हूँ हाइपो स्क्वायर बराबर base square plus perpendicular square. देखो हाइपो कौन सा होता है, नब्बे डिग्री के सामने वाली तिरछी भुजा, तो तिरछी भुजा है यहाँ पर ये एक्स प्लस साठ, तो हाइपो हाइपो इसके बराबर नहीं, हाइपो का स्क्वायर यानी x प्लस साठ का स्क्वायर बराबर होगा बेस स्क्वायर। बेस कितना है देखो, x प्लस तीस, तो x प्लस तीस का होल स्क्वायर, होल स्क्वायर है ये पूरे के ऊपर, प्लस परपेंडिकुलर स्क्वायर, परपेंडिकुलर होता है ये वाला, और परपेंडिकुलर है x के बराबर यानी x का होल स्क्वायर। अब जो समझने वाली बात है बच्चों वो ये कि ये बन गया a plus B whole square, ठीक है। A plus B whole square का फार्मूला क्या था, A square, A square plus two A B plus B square, ये था A plus B whole square का फार्मूला, ठीक है। ये हम यहाँ को यूज करेंगे। देखो A plus B whole square बराबर है A square plus two into A into B plus B square, B है साठ, साठ का स्क्वायर, आगे है बराबर का निशान तो बराबर, आगे फिर से बन गया A plus B whole square, तो ये हो जाएगा A square plus two into A है एक्स इंटू बी है तीस प्लस बी स्क्वायर, बी है तीस, तीस का स्क्वायर प्लस आगे है एक्स स्क्वायर, यहाँ ए प्लस बी नहीं बन रहा, सिर्फ एक ही रकम है तो एक्स का स्क्वायर हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब हम इसे बेटा हल करेंगे, देखिए ध्यान से, ध्यान से देखना, मैं थोड़ा जूम कर रहा हूं ताकि आपको क्लियर दिखाई दे। देखिए x का स्क्वायर होता है एक्स स्क्वायर प्लस दो गुना साठ एक सौ बीस, एक सौ बीस गुना एक्स हो जाएगा एक सौ बीस एक्स प्लस साठ का स्क्वायर, देखो छः का स्क्वायर होता है छः छिके छत्तीस, जीरो का स्क्वायर करना हो तो दो जीरो, एक जीरो का स्क्वायर दो जीरो, दो जीरो होते तो दो जीरो का स्क्वायर होता है चार जीरो बराबर। यहाँ है एक्स स्क्वायर प्लस दो गुना एक्स गुना तीस, तीस दूनी साठ एक्स प्लस तीस का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर होता है नौ, जीरो का स्क्वायर होते हैं दो जीरो, प्लस यहाँ है एक्स स्क्वायर। ठीक है बच्चों, अब हम क्या करेंगे ध्यान से देखना, ये एक्स स्क्वायर है, यहाँ भी एक्स स्क्वायर है, एक एक्स स्क्वायर से एक एक्स स्क्वायर कट जाएगा अगले स्टेप में। ठीक है, तो अब हमारे पास जो बचेगा वो अब हम लिखेंगे। हम क्या करेंगे बच्चों, एक्स स्क्वायर यहाँ पे है प्लस साठ एक्स है प्लस नौ सौ है, इस एक सौ बीस एक्स को हम उधर ले जाएंगे तो ये इसका साइन चेंज हो जाएगा, ये प्लस एक सौ बीस एक्स है, जब ये इधर जाएगा तो ये बन जाएगा माइनस एक सौ बीस एक्स। इसी प्रकार से यह है प्लस छत्तीस सौ, जब ये उधर जाएगा तो ये बन जाएगा माइनस छत्तीस सौ। अब लेफ्ट साइड पे देखो ये भी कट गया, ये उधर चला गया, ये भी उधर चला गया, तो बाकी क्या बच गया, जीरो अंडा। ठीक है बच्चों, अब हम इसे, इस सारी रकम को लेफ्ट साइड पे कर लेंगे, इस सारी रकम को लेफ्ट साइड पे कर लेंगे, जीरो को राइट साइड पे ले आएंगे ताकि ये एक प्रॉपर द्विघात समीकरण बन जाए। ठीक है, <clears throat> अब ध्यान से देखना, मैं कुछ और भी साथ में कैलकुलेशन करूंगा। एक्स स्क्वायर प्लस साठ एक्स माइनस एक सौ बीस एक्स प्लस माइनस माइनस एक सौ बीस में से साठ निकाल दिए, साठ एक्स, साथ में साइन बड़ी रकम का, ये प्लस है ये माइनस है, बड़ी रकम है एक सौ बीस, इसके साथ निशान था माइनस, तो यहाँ लग गया माइनस। इसका मतलब ये प्लस साठ एक्स माइनस एक सौ बीस एक्स, इसको सॉल्व करके हमारे पास आ गया माइनस साठ एक्स। आप सोचो कि यही यहाँ लिख दिया, अरे नहीं, ये प्लस साठ एक्स था, ये है माइनस साठ एक्स। ठीक है, अब आगे देखते हैं, ये है प्लस नौ सौ, ये है माइनस छत्तीस सौ, प्लस माइनस माइनस छत्तीस सौ में से नौ सौ माइनस कर दो सत्ताईस सौ, साथ में साइन माइनस का क्योंकि छत्तीस सौ बड़ी है, बराबर। अब इधर बच गया ज़ीरो, ये ज़ीरो उधर ले गए, ये रकम इधर ले गए, इसको हमने सॉल्व भी कर दिया। अब हमारे पास एक द्विघात समीकरण बन गई है, एक्स स्क्वायर माइनस साठ एक्स माइनस सत्ताईस सौ बराबर ज़ीरो। इसे अब हमें हल करना है। ठीक है बच्चों, तो अब कैसे हल करना है, द्विघात सूत्र के हिसाब से। तो आइए हम द्विघात सूत्र लगाते हैं। तो अब मैं यहाँ लिखूंगा द्विघात, देखो एक चीज थी कि ये समीकरण बना दी, अब अगला काम है द्विघात सूत्र, इसलिए मैंने स्केच पेन चेंज कर दिया है। द्विघात, आपने ऐसा कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको समझाने के लिए। द्विघात सूत्र के अनुसार x बराबर होता है, द्विघात सूत्र आपको याद है, minus b plus minus under root b square minus four a c बटा टू ए। उम्मीद करता हूँ ये अब तक तो याद हो गया होगा आपको, इतने सवाल कर लिए। अब देखिए ध्यान से, माइनस इंटू बी, बी कितना है यहाँ पे देखो, x के साथ वाली रकम है माइनस साठ, इसका मतलब b है माइनस साठ plus minus under root b square, b है माइनस साठ तो b का स्क्वायर यानी माइनस आठ का square minus four into a, a कितना है बच्चों, एक्स स्क्वायर के साथ कोई रकम नहीं है यानी वन, ए हो गया वन इंटू सी, सी है ये माइनस सत्ताईस सौ। देखो कितनी बड़ी रकम आई, कोई बात नहीं, हमने डरना नहीं है, हम करेंगे इसको हल। डिवाइडेड बाय नीचे है टू इंटू ए, ए कितना है बच्चों, एक्स के, एक्स स्क्वायर के साथ है वन। ठीक है, तो आइए अब इसे हल करते हैं। तो x बराबर होगा माइनस इंटू माइनस प्लस, तो ये आ गया साठ प्लस माइनस अंडर रूट। देखिए माइनस का स्क्वायर है प्लस, साठ का स्क्वायर होता है छत्तीस सौ, छः छः के छत्तीस, ज़ीरो का स्क्वायर दो ज़ीरो। माइनस इंटू माइनस हो गया बेटा, प्लस। आगे क्या आ गया? चार एकम चार चार को सताईस से गुना कर दो, सात चौके अट्ठाईस, आठ हासिल आया दो, चार दूनी आठ और दो, दस। तो सताईस चौके एक सौ आठ, पीछे हैं दो ज़ीरो तो वो दो ज़ीरो यहाँ भी लग जाएंगे। Upon two A, two into one कितना है? टू। अब इतनी बड़ी रकम देखकर आपने डरना नहीं है, सॉल्व करेंगे हम बच्चा, इसको देखना, ये सॉल्व हो जाएगा आराम से। ये बन गया साठ प्लस माइनस अंडर रूट। अब देखो ज़ीरो में ज़ीरो प्लस किया ज़ीरो, ज़ीरो में ज़ीरो प्लस किया ज़ीरो, छः में आठ प्लस किया चौदह, हासिल आया एक, दस और तीन तेरह और एक चौदह बटा दो। ठीक है बच्चों, अब बच्चों देखो ध्यान से, साठ प्लस माइनस, अब यह है चौदह हजार चार सौ, इसका रूट देखो, मैं इसको अगर छुपा लूँ तो ये क्या बन गया? एक सौ चवालीस। एक सौ चवालीस किसका स्क्वायर होता है? बारह का। तो ये दो जीरो है, है ना, इसका मतलब पता क्या है, चौदह हजार चार सौ हो जाएगा एक सौ बीस गुना एक सौ बीस, बारह गुना बारह, दोनों के पीछे एक एक जीरो लगा दो। इसका मतलब चौदह हजार चार सौ का जो रूट आएगा वो आएगा एक सौ बीस आएगा। ठीक है, आप इसको रूट निकाल के भी देख सकते हैं। मैं थोड़ा सा समय बचाने के लिए मैंने इसको डायरेक्टली एक सौ बीस कर दिया। अब हम क्या करेंगे, एक बार लेंगे प्लस रकम और दूसरी बार लेंगे माइनस की रकम। ठीक है बच्चों, हम इसको यहीं पे लिख दें, इसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पे साठ प्लस माइनस एक सौ बीस बटा दो, सो that यहाँ मैं अब ले रहा हूँ प्लस वाला निशान और यहाँ मैं ले रहा हूँ माइनस वाला निशान। ठीक है बच्चों, अब देखिए x बराबर साठ में जब 120 प्लस होगा तो ये बन जाएगा 120 और साठ एक सौ अस्सी बटा दो। ठीक है, और दो से 120 कट जाएगा नब्बे, यानी x की वैल्यू आ जाएगी नब्बे। लेकिन जब यहाँ इसको हल करेंगे तो प्लस माइनस माइनस 120 में से 60 गया 60, साइन बड़ी रकम का माइनस बटा दो, और जब इसको काटेंगे तो दो से साठ कट जाएगा तीस, लेकिन इसके साथ में एक माइनस भी है तो ये आ गया माइनस तीस। अब आप देखो x की वैल्यू आई है नब्बे, यहाँ x की वैल्यू आई है माइनस तीस। ये x क्या है? x है छोटी भुजा की लंबाई, है ना बच्चों। तो क्या किसी भी खेत की लंबाई माइनस में हो सकती है? नहीं हो सकती। इसका मतलब यहाँ से x बराबर माइनस तीन हम नहीं ले सकते, तो इसका अर्थ हमारे पास x की जो वैल्यू आ गई है वो आ गई है नब्बे।
ठीक है बच्चों, हमें निकालना क्या है? हमें निकालनी है खेत की भुजाएं। भुजाएं कौन सी होती हैं? एक ये और एक ये। ठीक है, तो हम लिखेंगे खेत की छोटी भुजा किसके बराबर थी? देखो खेत की छोटी भुजा x मीटर, x metre, और x कितना आया है? नब्बे, यानी खेत की छोटी भुजा बेटा कितनी आ गई है? नब्बे मीटर। इसी प्रकार से खेत की बड़ी भुजा, अब देखिए बड़ी भुजा किसके बराबर ली थी हमने? विकर्ण को नहीं लेना बेटा, विकर्ण नहीं चाहिए हमें, छोटी भुजा और बड़ी भुजा, सिर्फ खेत की भुजाएं निकालनी है। तो बड़ी भुजा किसके बराबर है? X plus तीस मीटर, x plus तीस मीटर, x कितना है? नब्बे प्लस तीस मीटर, और आप बताओ नब्बे में तीस प्लस कर दो कितना हो गया? एक सौ बीस मीटर। ठीक है बच्चों, तो देखिए ये हमारे पास खेत की लंबाई आ गई है, खेत की एक भुजा आ गई है नब्बे मीटर और ये दूसरी भुजा आ गई है एक सौ बीस मीटर। थोड़ी मेरे पास जगह की कमी थी, लेकिन फिर भी चलो हमारा क्वेश्चन पूरा हो गया है। तो ये क्वेश्चन है, देखने में बहुत बड़ा है, जब आप कॉपी में लिखोगे तो आप देखोगे कि ये बहुत लंबा क्वेश्चन हो गया, लेकिन यदि आप इसको समझ के करेंगे तो ये क्वेश्चन आसान है। ठीक है बच्चों, तो हमने सबसे पहले खेत बनाया, उसमें छोटी भुजा, विकर्ण और बड़ी भुजा बनाए, पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करके समीकरण बनाई, समीकरण को द्विघात सूत्र के हिसाब से हल करके x की वैल्यू निकाली, एक x plus और एक माइनस आया था, माइनस वाले को छोड़ दिया क्योंकि खेत की भुजा माइनस में नहीं हो सकती, बड़ी जो प्लस वाली वैल्यू थी उसको लेकर हमने खेत की छोटी और बड़ी भुजा निकाल दी है। बस इतना सा ये क्वेश्चन है। आशा करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आया होगा। देखो कितनी मेहनत, कितने सारे कलर्स का हम प्रयोग करते हैं आपको समझाने के लिए। यदि आपको हमारी मेहनत अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा बच्चों। धन्यवाद।